अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह, welcome back to our channel. <clears throat> उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफ़ियत से होंगे। तो आज हम आपके सामने एक अपडेट लाए हैं। तो इस के लिए जो है बहुत सारे स्टूडेंट जो है वेट कर रहे थे कि कब जो है एडमिशन प्रोसेस स्टार्ट होगा, क्योंकि इस बार जो है लेट जो है बहुत सेशन चल रहा है, क्योंकि नेशनल न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 को जो है इम्प्लीमेंट करना है इस ईयर से। तो उसको जो है इस वजह से जो है ये जो सेशन है वो लेट चल रहा है। तो आज जो है हम एक अपडेट लाए हैं एडमिशन के रिलेटेड। एडमिशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होने वाला है कश्मीर यूनिवर्सिटी में। तो उसके लिए उसके रिलेटेड हम आज जो है आपके सामने एक अपडेट लाए हैं। तो वीडियो को आप ज़रूर एंड तक देखें। और सबसे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पे अभी तक नए हैं तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि जो फर्दर अपडेट जो हम अपने चैनल पे अपलोड करते हैं वीडियो की फॉर्म में, वो आप तक उस टाइम नोटिफिकेशन पहुंच जाए। उसके अलावा आप हमारे Telegram WhatsApp Group में भी ज्वाइन हो सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, तो उस पर जाके आपने जो है आप हमारे Telegram और व्हाट्सएप पे जो है ज्वाइन हो सकते हैं। तो जो आज का अपडेट है वो कश्मीर यूनिवर्सिटी से है। कश्मीर यूनिवर्सिटी में जो है एडमिशन नोटिफिकेशन जो है इसके लिए बहुत सारे स्टूडेंट इसके लिए वेट कर रहे थे। तो एडमिशन जो है वो पीजी एडमिशन जो है उसकी नोटिफिकेशन आई है। तो पीजी में जो है प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल कोर्सेज़ के लिए जो है एडमिशन सेशन 2022 के लिए जो है वो फॉर्म रिलीज़ हुए हैं। हम पूरा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि कैसे आपने जो प्रोसीजर है वो कैसे आपने स्टार्ट करना है और किस तरीके से आपने वो आगे चलाना है। तो देखिए, जो एडमिशन होगी वो एंट्रेंस बेस्ड होगी, आपने जो है एंट्रेंस देना होगा पीजी के लिए। पीजी की बात है, पोस्ट ग्रेजुएशन की बात है। तो इसमें जो है आपको KUET जो है टेस्ट देना होगा, इसमें आपने अपीयर होना है, कश्मीर यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट। इसमें जो है दो तरह के कोर्स रहते हैं, एक तो प्रोफेशनल कोर्सेज, एक तो दूसरा non professional course. Professional courses में जैसे एलएलबी आता है, मास कम्युनिकेशन, जर्नलिज्म वगैरह ऐसे जो है, या integrated BA LLB honours ये फाइव ईयर का कोर्स है, ये सारा जो है प्रोफेशनल में आता है। अब जो है नॉन प्रोफेशनल में जो भी आ, आपकी आ, मास्टर डिग्री होती है, चाहे किसी भी सब्जेक्ट में, जैसे अरबिक है आ, या सोशोलॉजी या बाकी जो भी सब्जेक्ट है या एमएससी आप करते हैं, तो वो जो है नॉन प्रोफेशनल में आते हैं। तो यहाँ पर प्रोफेशनल आप देख सकते हैं, जहाँ पर जो है मेंशन है कि किस किस में जो है कौन कौन से कोर्स यहाँ प्रोफेशनल में आते हैं और कौन कौन से नॉन प्रोफेशनल में। नॉन प्रोफेशनल में आपको सब्जेक्ट मिल जाएंगे जैसा कि अरबिक है, English, Hindi, Kashmiri, linguistic, Persian, Sanskrit, Urdu वगैरह जो भी इसमें है, जो भी आपका कंसर्न सब्जेक्ट होगा जिसमें आपने ग्रेजुएशन की होगी या जो भी आपने आगे जिसमें भी आपने मास्टर करनी होगी तो उस आप पहले सब्जेक्ट चेक कर लें कि कश्मीर यूनिवर्सिटी में वो सब्जेक्ट अवेलेबल है कि नहीं अवेलेबल है। तो ये जो है सब्जेक्ट की बात है। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है? तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है अब दो तरह के जो है स्टूडेंट आप होते हैं। एक तो जो पुराना वाला सिस्टम था non C B C S choice non C B C S choice based credit system, एक था सी बी सी एस। अब जो है सी बी सी एस जो है वो रिसेंटली जो है वो लागू हुआ था सी बी सी एस वाला सिलेबस। उसमें जो है क्या है कि उसमें एलिजिबिलिटी क्या है, जिन्होंने जो है सी बी सी एस वाले जो भी बच्चे हैं उनको जो है जो भी उन्होंने ऑनर्स किया होगा, अगर उन्होंने जो है ग्रेजुएशन में उनका ऑनर्स है तो वो उस सब्जेक्ट में जो है एलिजिबल होंगे। अगर कोई फिज़िक्स ऑनर कर रहा है ग्रेजुएशन में, उसने फिज़िक्स ऑनर रखा है तो वो जो है एम एस सी फिज़िक्स के लिए एलिजिबल है। इस तरीके से आप हर एक सब्जेक्ट के साथ मैच कर सकते हैं। उसके अलावा जो उसका जेनरिक सब्जेक्ट होगा ग्रेजुएशन के टाइम, उसमें भी वो अप्लाई कर सकता है। जैसे कि फ़िज़िक्स वाले को जो है जेनरिक केमिस्ट्री भी मिल सकती है या दूसरे जियोलॉजी वगैरह, वो उसमें भी अप्लाई कर सकता है। ये एलिजिबिलिटी है choice based credit system scheme में जो जो भी स्टूडेंट आते हैं। और दूसरा केस जो है वो non C B C S का है, जिसमें कि पुराना सिस्टम चला चलता आ रहा था कि डिग्री कॉलेज डिग्री कॉलेज से आप B S C B A वगैरह सिंपल जो भी आपको सब्जेक्ट मिलते थे, चार पांच सब्जेक्ट होते थे उसमें, तो उसमें जो है आपको जो है मार्क्स की ज़रूरत होती है कि आप ग्रेजुएशन में परसेंटेज होनी चाहिए। उसमें जो है प्रीवियस जो भी प्रीवियस क्राइटेरिया था वही उसमें फॉलो होने वाला है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि ओपन मेरिट में जो है फिफ्टी परसेंट आपको ग्रेजुएशन में मार्क्स होने चाहिए non C B S C B C S के केस में। रिज़र्व कैटेगरी में फोर्टी फाइव परसेंट परसेंटेज आपको होनी चाहिए ग्रेजुएशन में। ये जो है M S C I T, M S W and M C A, M T T M, इस ये वाली एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं। और जो दूसरे प्रोग्राम है जैसे एम ए वगैरह होगा तो उसमें ओपन मेरिट में आपको फोर्टी फाइव परसेंटेज होनी चाहिए और रिजर्व कैटेगरी में फोर्टी परसेंटेज ग्रेजुएशन में होनी चाहिए। उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट डेट्स है, डेट जो है बहुत ही कम टाइम रखा हुआ है, तो ज़रूर इसी टाइम में और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे जो भी आपके साथी होंगे उन तक जो है ये वीडियो पहुंचे और ये इन्फॉर्मेशन उन तक पहुंचे। तो ट्वेंटी थर्ड से जो आने वाला मंडे है वहाँ से आप फॉर्म जो है वो अपना सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन आपने सबमिट करना है, ऑफलाइन आपको कोई ना हार्ड कॉपी देनी है ना कोई आपने डॉक्यूमेंट ऑफलाइन सबमिट करना है। तो लास्ट डेट की अगर हम बात करें, लास्ट डेट जो है वो फर्स्ट जून को उन्होंने लास्ट डेट रखी हुई है।
उसके अलावा जो सिलेबस एंट्रेंस टेस्ट के लिए या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है वो भी अवेलेबल होगा। एडमिशन टैब जो है कश्मीर यूनिवर्सिटी डॉट नेट जो उनकी वेबसाइट है, वहाँ एडमिशन टैब पे जो है आपको ये सारा कुछ मिल जाएगा। यहाँ पर आप submission of online application form में पूरा पढ़ सकते हैं कि किस तरीके से आपने जो है फॉर्म सबमिट करना है। यहाँ स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा जो है वो बताया हुआ है कि किस तरीके से आपने सबमिट करना है। उसके अलावा आपको 500 फीस जो है एंट्रेंस टेस्ट फ़ीस देनी होगी 500। उसके अलावा एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो टू फिफ्टी होगी। तो पूरा मिला के जो है आपको सेवन फिफ्टी फॉर वन प्रोग्राम। तो अगर आपने एक सब्जेक्ट के लिए अप्लाई किया तो सेवन फिफ्टी जो है आपको एक सब्जेक्ट के लिए आपने पे करनी होगी। बाकी जो भी इसके रिलेटेड अपडेट आएगा, एंट्रेंस डेट वगैरह जो भी रिलीज़ होगी वो हम अपने चैनल पे या Telegram या WhatsApp Group पे जो है वो ज़रूर शेयर करेंगे। तो आपने जो है हमारा चैनल सब्सक्राइब करके रखना है और उसके अलावा Telegram में भी ज्वाइन हो जाएं और WhatsApp में भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। तो ये एक इम्पॉर्टेंट अपडेट था कश्मीर यूनिवर्सिटी के रिलेटेड, एडमिशन के रिलेटेड। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले किसी अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।